नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? इतना सुंदर स्वेटर देखकर आप आनंद में हैं, ये मैं जानती हूँ, और अल्मोड़ा वाली प्रीति सिंह भी ज़रूर इसको देखकर आनंद में आ जाएंगी, जिनकी वजह से ये आज का वीडियो मैं बना रही हूँ। उनको जो बच्चे की अपने बनियान बनानी है तो इस तरह के डिज़ाइन की आप inner या बनियान भी बना सकते हैं। डिज़ाइन इतना सुंदर है कि आप इसको ऊपर पहनेंगे तो भी बहुत सुंदर लगेगा। ladies, जेंट्स, बच्चों का किसी का भी बनाएं।
ये सुंदर सा स्वेटर जैकेट बास्केट आप देख रहे हैं, बनाने में बेहद ही आसान है क्योंकि इसमें ये वहाँ की मुड्ढे की पट्टियाँ नहीं बनाई गई, बॉर्डर नहीं बनाया गया। गले का यहाँ भी कोई पट्टी बॉर्डर का चक्कर नहीं है इसमें। आसान एकदम सुंदर डिज़ाइन है। अब इसको आप कैसे बनाएंगे, इसके लिए आपको ये समझना है कि जो भी मैं इंस्ट्रक्शंस, जो भी मैं निर्देश दूं, उनको आप एक कॉपी पे लिखते जाइए और बस बाद में उसी के अनुरूप आप इस डिज़ाइन को बना सकते हैं। ये साइज़ मैं बता देती हूँ, लगभग 30 इंच इसकी चेस्ट है और जो इसकी लंबाई है वो लगभग 19 इंच के करीब है, ये 18-19 इंच के करीब है।
अब साइज़ छोटा या बड़ा आपको बनाना है तो उसी अनुपात से थोड़ा घटाना और बढ़ाना ये सब आप कर सकते हैं। वो बहुत मुश्किल काम नहीं है, थोड़ा सा ही ध्यान लगाने से हो जाता है।
अब हम थोड़ी डिज़ाइन की बात कर लेते हैं। पहले हम पीछे के पल्ले की बात कर लेते हैं। पीछे का पल्ला आप देख रहे हैं, आसान है। अब इसको समझिए तो 100 फंदे, 100 स्टिचेस डाले गए। उसके बाद ये साइड के 16 फंदे उल्टे बुने गए हैं और फिर 16 फंदे सीधे बुने गए हैं। इसी तरह से दूसरी तरफ के भी 16 फंदे उल्टे और 16 फंदे सीधे, बीच के सारे फंदे उल्टे।
उल्टी सलाइयाँ पीछे की तरफ से सारी उल्टी ही बुनी जाएंगी और फ्रंट में हमको बस ये डिज़ाइन बुनना है।
अब ये जो बीच में आई हैं 4 सलाइयाँ उल्टी उल्टी बुनी हैं, तो ये आप देख सकते हैं 18 सिलाई के बाद ये 9 धारियाँ दिखाई दे रही हैं। 18 सिलाई के बाद ये 4 सिलाई उल्टी उल्टी बुन दी गई हैं। ये हमेशा एक जैसा ही बुना गया है। अब हम यहाँ पर आए हैं, जहाँ पर मुड्ढा घटा है ये, तो ये 7 फंदे एक साथ घटा दिए गए मुड्ढे के, 7 स्टिचेस। और उसके बाद ये स्ट्रेट जैसा हम बुन रहे थे वैसा ही बुन रहे हैं, उल्टी सलाई पूरी उल्टी और सीधी सलाई में अब इन फंदों को उल्टा बुन रहे हैं। ये हमारे कम हो गए, 16 में से अगर हमने 7 घटा दिए तो ये 9 फंदे रह गए हैं। आप थोड़ा कम ज़्यादा करना चाहें तो आप वो कर सकते हैं। अब इसके बाद ये जो मुड्ढा है हमारा, ये मुड्ढा लगभग 30 फंदों का है, 30 स्टिचेस का है। तो मुड्ढे के फंदे हमने छोड़े और ये बीच के जो हैं ये हमारे गले के फंदे हो गए। बस ये गले के फंदे छोड़ दिए गए। इस तरह से हमारा पीछे का पल्ला बन गया। आशा है आपको ये बात समझ में आ गई होगी। आइए तो अब हम चलते हैं आगे के पल्ले पर। आगे का जो ये हिस्सा है ये उसी तरह से है, इसमें थोड़ा सा बस ये अंतर है कि यहाँ पर आप 4 फंदे दोनों पल्लों में 4-4 फंदे हम ज़्यादा लेंगे। वही हमने 50-50 फंदे बॉर्डर में डाले, उसके बाद ऊपर हमने 4 फंदे बीच बीच में बढ़ा लिए हैं, बस, और कोई अंतर नहीं है। उसी तरह से ये साइड के 16 फंदे उल्टे रखने हैं, फिर ये 16 फंदों की सीधी वाली और ये वाली पट्टी जानी है, और बाकी जितने भी फंदे हैं इधर वो सब आपको उल्टे रखने हैं फ्रंट साइड में, और पीछे की तरफ उल्टी सिलाई पूरी उल्टी बुननी है। अब इसमें आपको ये होता है जिसको कि हम कहते हैं सीधी तरफ, सीधी तरफ के पल्ले में ये काज बनाए गए हैं दो दो, 4 फंदे के बाद ये पहला काज है और उसके बाद 6 फंदे के बाद दूसरा काज है। इस तरह से आप देख रहे हैं ये जोड़े से काज बने हैं, नीचे नहीं बनाया गया है, यहाँ पर बनाए हैं। बास्केट जैसा इसका लुक है, कोटी जैसा। तो ये आप देख लीजिए कि ये यहाँ पर सिर्फ 4 बार
8 काज जो हैं बटन होल बनाए गए हैं।
तो इसका अंदाज आप कर लीजिए। जहाँ पर मुड्ढा घटा, जहाँ पर मुड्ढा घटा है वहीं पर ये हमने गला घटाया है। अब गले को घटाते घटाते यहाँ तक घटा, उसके बाद स्ट्रेट गया है ये बस।
ये जो किनारे का फंदा है इसको आप ध्यान से बुने, इसको सफाई से टाइट रहे, ये लूज़ वाला ना रहे। आप किसी भी तरह से इसको समझ सकते हैं। और जब हम दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बुनते हैं तो किनारा अपने आप ही बहुत अच्छा आ जाता है। इसका थोड़ा सा ये मुड्ढा देख लेते हैं हम। ये लगभग 64 सलाइयाँ बुनी गई हैं, 64 सलाइयाँ बुनी गई हैं। ये जो धारी हमको दिखाई देती हैं 32 धारियाँ दिखाई दे रही हैं और ये लगभग 7 इंच से थोड़ा सा छोटा है। अब हमको ये समझ लेना है कि हम अगर इससे छोटा बनाना चाहते हैं तो हम कैसे बनाएंगे। आइए अब थोड़ा सा ये भी समझ लेते हैं कि अगर हमको साइज़ घटाना या बढ़ाना करना होता है तो हम कैसे करें। जैसे इसमें 100 फंदे हैं, अब मानिए आपको बच्चे का बनाना है तो आप उसी अनुपात में जितना इंच बताया गया है उससे अंदाज करके आप फंदे कम करेंगे, 90 करेंगे, 80 करेंगे। डिज़ाइन आप समझ ही गए हैं, उसी अनुपात में थोड़े थोड़े फंदे कम कर दिए जाते हैं। ये मुड्ढा है, 7 इंच की जगह 6 इंच आप मुड्ढा करेंगे, गला अपने आप ही छोटा हो जाएगा वो। अब हमको ये बड़ा करना है अगर, तो हम 120 फंदे करेंगे, इसको 7 इंच की जगह हम 8 इंच कर लेंगे। तो इस तरह से थोड़ी थोड़ी चीज़ें होती हैं जिसको कि हम अगर ज़रा सा भी ध्यान लगाएं तो वो हमको समझ में आ जाती हैं। मुश्किल नहीं होता है, लेकिन थोड़ा सा आप एक बार मनन करिए, चीज़ों को सोचिए थोड़ा सा। और जो आपके घर में बच्चे का स्वेटर है या बड़े का स्वेटर है तो आप उसके फंदे गिन लीजिए, उससे भी अंदाज हो जाता है। और ये काज कैसे बनाएं, ये सब वीडियोस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, तो आप ज़रूर डिस्क्रिप्शन बॉक्स देखें और वीडियोस अंत तक देखा करें।
आशा है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। comment करके ज़रूर बताएं, लाइक का बटन दबाएं और प्रीति सिंह को भी धन्यवाद कि उनकी वजह से मुझे इस वीडियो को बनाने की प्रेरणा मिली। मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, तब तक आप सभी अच्छी अच्छी बुनाई करें और saradaknitting को अपने मित्रों के साथ शेयर करें। आप सभी के प्यार व सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।